प्रभु का वचन में इस प्रकार से लिखा है, मत्ती की किताब 24 अध्याय और 6 वचन, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वह एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुच्छ जानेगा। तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। हालेलुया। प्रभु का वचन कहता है मेरे अजीजों, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता। हालेलुया। कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता। वो या तो एक से प्यार करेगा और दूसरे से बैर करेगा, या एक को तुच्छ जानेगा और दूसरे को उत्तम जानेगा। हालेलुया। कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, भगवान की या पैसा की, पैसा की या परमेश्वर की, दोनों में से एक को चुनना पड़ेगा। कोई भी व्यक्ति दोनों को साथ साथ सेवा नहीं कर सकता। हालेलुया। आज की दुनिया दो स्वामियों की सेवा कर रही है। आज की दुनिया क्या कर रही है? दो स्वामियों की सेवा कर रही है। किसी ने अपने दिल के अंदर किसी को बसा के रखा है, किसी ने अपने दिल के अंदर संसार को बसा के रखा है, किसी ने पैसे को अपने दिल के अंदर बसा के रखा हुआ है, और किसी ने किसी व्यक्ति को, किसी पति को या पत्नी को या अपने गर्लफ्रेंड को या बॉयफ्रेंड को अपने दिल के अंदर बसा के रखा हुआ है। किसी ने किसी को, किसी ने अपनी जायदाद को, किसी ने बिजनेस को, किसी ने प्रॉपर्टी को, किसी ने अपनी शोहरत को, किसी ने दौलत को अपने जीवन में बसा के रखा हुआ है और उसकी सेवा करने में लगा हुआ है। दिन रात कमाता है आदमी, दिन रात मेहनत करता है, मारा मारा फिरता है, किसकी सेवा करता है? अपने बिजनेस की सेवा, बिजनेस को बढ़ाने के लिए। ना खाना खाता, ना, ना सच्चाई पे चलता, ना ईमानदार रहता, किस लिए? अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए। इसका मतलब ये है कि वो इंसान अपने बिजनेस की सेवा कर रहा है। कोई इंसान अपने परिवार से ज्यादा और किसी के बारे में सोचता ही नहीं। कोई तो परिवार के बारे में भी नहीं सोचता, बल्कि अपने खुद के बारे में सोचता है और अपने बाल बच्चों के बारे में भी नहीं सोचता। वो किसकी सेवा कर रहा है? वो खुद की सेवा कर रहा है, खुद के ऐशो आराम की चिंता कर रहा है, यानी खुद के लिए कर रहा है। कोई व्यक्ति अपना नाम बड़ा करने के लिए कर रहा है, वो किसी और का नाम ऊंचे उठता देखना चाहता ही नहीं है। अपना नाम, अपना नाम, सारी जगह अपना नाम ऊंचा करने की कोशिश करता है, अपनी खुद की सेवा कर रहा है। लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। या तो एक को ऊंचा करता है या दूसरे को नीचा करता है। हालेलुया। दो स्वामियों की सेवा, यानी कि आपने अपने दिल के अंदर क्या-क्या बसा के रखा है। बहुत से तो ऐसे मसीह भाई बहन हैं आज की कलीसिया में, संडे को सिर्फ परमेश्वर का आशीर्वाद चाहिए उनको, यीशु की आराधना करने के लिए नहीं आते, आशीर्वाद लेने के लिए आते हैं। और आशीर्वाद लेने वालों का क्या पहचान होती है? वो प्रभु की आराधना में समय पे नहीं आएँगे, ना आराधना करेंगे। वो देखेंगे प्रचार का टाइम हो गया, बस अब चलते हैं। उसके बाद पादरी साहब जैसे अपने कमरे में जाएँगे, दुआ करवानी है दुआ करवा के आ जाएँगे। उनको आराधना से कोई मतलब नहीं, वो सिर्फ परमेश्वर का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आते हैं। हेलो, सिर्फ परमेश्वर का आशीर्वाद चाहिए उनको। बस पादरी साहब मेरे लिए दुआ कर दें, कलीसिया मेरे लिए दुआ कर दे, मेरा काम हो जाएगा। खुद आराधना नहीं करते परमेश्वर की, खुद खुदा के आगे टूट के नहीं रोते, बस आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आते हैं। बाकी दुनिया में, बाकी के छह दिन में वो क्या करते हैं? बाकी दुनिया के काम करते हैं, अपनी बढ़ोतरी के काम करते हैं, अपने फायदे के काम करते हैं, अपने मुनाफे के काम करते हैं, अपने बिजनेस को बढ़ाने के काम करते हैं, अपने कारोबार को बड़ा करने के काम करते हैं, अपनी प्रॉपर्टी को ऊँचा करने के, बड़ा करने के काम करते हैं, अपने नाम को ऊँचा करने के काम करते हैं। संडे को सिर्फ आशीर्वाद लेने के लिए आ जाते हैं चर्च में। प्रभु उनको पसंद नहीं करता। हालेलुया। प्रभु उनको पसंद नहीं करता, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर तुम्हारे मन के अंदर की बात को जानता है कि तुम किस लिए परमेश्वर के पास आते हो, उसके सामने कुछ भी छुपा हुआ नहीं है। हालेलुया। सिर्फ आशीर्वाद लेने के लिए आना, ना कि यीशु की आराधना करने के लिए। और ऐसे लोग चर्च के बाहर बस प्रार्थना करवाने के लिए फिर लाइन लग जाती है, जल्दी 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 जल्दी, मेरे सिर पे हाथ रख दो, मेरे सिर पे हाथ रख दो, मेरे सिर पे हाथ रख दो। ऐसा नहीं मेरे भाई बहन, जब आप यीशु के साथ जुड़ेंगे, जब आप यीशु की आराधना करना शुरू करेंगे, प्रभु का वचन कहता है दुनिया की आशीषें तुम्हारे पीछे पीछे फिरेंगी, दुनिया की आशीषें तुम्हारे पीछे पीछे फिरेंगी। प्रभु यीशु मसीह ने कहा तुम इस बात की चिंता नहीं करना कि तुम क्या खाओगे, क्या पियोगे, क्या पहनोगे, कहाँ रहोगे। बस तुम परमेश्वर के राज्य की खोज करना, परमेश्वर की धार्मिकता की खोज करना, ये सारी चीजें तुम्हारी जिंदगी में अपने आप आ जाएँगी। मसीह लोग जो यीशु के कहलाते हैं, जो यीशु के लोग हैं, वो इस बात की चिंता नहीं करते कि मेरा कल क्या होगा। वो इस बात की चिंता करते हैं कि मेरा परमेश्वर मेरे से नाराज ना हो जाए और मैं अपने परमेश्वर को खुश करने वाला बनूं, क्योंकि जो आज वफादार है वो कल भी मेरे साथ वफादार रहेगा। हालेलुया। जो प्रभु से प्यार करते हैं। बहुत सारे लोग बैंकों में पैसा इकट्ठा कर लेते हैं, उनसे पूछते हैं क्यों इकट्ठा करते हो, बुरे समय में काम आएगा। आप पहले से विश्वास करते हो कि आपके जीवन में बुरा समय आने वाला है और डेफिनेटली वो आपके जीवन में आएगा ही आएगा। अगर आप पहले से ऐसा सोच के बैठे हो पैसा बुरे समय में काम आएगा तो बुरा समय भी आएगा आपके ऊपर।
लेकिन जो मसीह यीशु के हैं, जो परमेश्वर से प्रेम करने वाले लोग हैं, वो ये देखते हैं कि मेरा आज भी सुरक्षित है और मेरा कल भी सुरक्षित है, मैं, मैं और मेरा परिवार आज भी सुरक्षित है और मैं और मेरे बच्चे कल भी सुरक्षित रहेंगे, क्योंकि हम प्रभु यीशु मसीह के लहू से खरीदे हुए लोग हैं। हालेलुया। इसलिए प्रभु कहता है तुम ये चिंता नहीं करना कि तुम कल क्या खाओगे, क्या पहनोगे, क्या रहोगे, कहाँ रहोगे। इस बात की चिंता नहीं करना, परमेश्वर की धार्मिकता की चिंता करना, परमेश्वर के राज्य की चिंता करना कि परमेश्वर का राज्य जब तुम्हारे दिल में आ गया तो ये सारी चीजें तुम्हारे पीछे पीछे फिरेंगी। आशीषें आपके पीछे पीछे आएँगी। आशीषें बोलेंगी भाई साहब कहाँ रखना है मुझे, मुझे बताइए मैं कौन से कोने में बैठूं। आप बोलेंगे आप जहाँ मर्जी बैठो, मुझे यीशु के पीछे चलना है। और जब आप यीशु के पीछे चलेंगे आशीषें फिर आपके पीछे पीछे आपके पीछे पीछे आएँगे। और अगर आप मुड़ के आशीषों के पीछे चलना शुरू करोगे तो आशीष आपके आगे आगे भागेगी और परमेश्वर आपसे दूर चला जाएगा। हालेलुया। बहुत बहुत बार ऐसा होता है जब हम नए नए प्रभु में आते हैं और सब कुछ अच्छा चलने लग जाता है, प्रभु ने बीमारी भी निकाल दी, परेशानियाँ भी दूर कर दी, समस्या भी निकल गई, आप प्रार्थना करते हैं, दुआ में समय बिताते हैं और बढ़ता जाता है, कारोबार बढ़ता है, बिजनेस बढ़ता है, प्रॉपर्टी बढ़ जाती है, धीरे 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 बढ़ने लग जाता है। हम प्रार्थना करना छोड़ देते हैं, हम बोलते हैं टाइम नहीं लगता दुआ करने के लिए, हम बोलते हैं चर्च में आने के लिए टाइम नहीं लगता, रब का नाम लेने के लिए टाइम नहीं लगता, क्या करें, काम इतना हो गया, बिजनेस इतना हो गया, उलझ गए। और आपका मतलब वहाँ, वहाँ मतलब ये है कि आपने यीशु को छोड़ दिया और उन आशीषों के पीछे जो आपके पीछे पीछे आई थी, आप उनके पीछे चलना शुरू कर दिया आपने। और जब आप उनके पीछे चलना शुरू कर दिया, याद रखिए यीशु की तरफ तो आपकी पीठ हो गई, आपके कदम तो यीशु की तरफ नहीं बढ़ते, यीशु से दूर जा रहे हैं आपके कदम, आशीषों के पीछे जा रहे हैं, और वो आशीषें भी आपके हाथ से चली जाती हैं। वो तब तक थी जब तक आप यीशु के पीछे थे। हालेलुया। वो तब तक आपके पीछे चलते हैं जब तक आप यीशु के पीछे चलते हो, जब तक आप सच्चाई के पीछे चलते हो। लालच भी देती हैं, गुमराह भी करती हैं, आपको, आपको, आपको मिसगाइड भी करने की कोशिश करती हैं। जहाँ आपने यीशु की तरफ से मुँह मोड़ लिया, ये समझ लीजिए आशीषें आपके आगे आगे भाग जाएँगी। फिर कहां तो वो आपके पीछे पीछे आती हैं, कहां फिर आपके आगे आगे भागना शुरू कर देती हैं। और आप परमेश्वर से पीछे हटते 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 चले जाते हैं। फिर प्रार्थना भी करने को दिल नहीं करता, दो मिनट की प्रार्थना करते हैं और सो जाते हैं। नहीं मम्मी मुझे तो नींद आ रही है, पापा मुझे तो नींद आ रही है। पति पत्नी कहते हैं नहीं सो जाओ कोई बात नहीं, सुबह उठ के करेंगे। फिर योजना बनाते हैं चलो कल से शुरू करेंगे, फिर बनाते हैं नहीं नहीं, नहीं चलो परसों से शुरू करेंगे। उनका कल और परसों कभी आता ही नहीं है। फिर यीशु के पीछे चलते जाइए, दुनिया आपके पीछे चलने लग जाएगी। हालेलुया। यीशु के पीछे चलते जाइए, दुनिया आपके पीछे चलना शुरू हो जाएगी। और मजा तो इसी में है कि दुनिया आपके पीछे चले, है ना।
आजकल लड़के जो स्टेटस वगैरह डालते हैं ना, एक लड़के ने स्टेटस डाल के रखा कि हम दुनिया से अलग नहीं हैं, हमारी तो दुनिया ही अलग है। हालेलुया। हम मसीह लोग दुनिया से अलग नहीं है, हम मसीह लोगों की दुनिया ही अलग है, क्योंकि हमारी सोच नहीं सोचते, हम परमेश्वर की सोच से सोचते हैं। अपनी मर्जी से नहीं चलते, हम परमेश्वर की मर्जी से चलते हैं। और जब हम परमेश्वर की मर्जी से चलते हैं, फिर हमसे गलती हो जाती है, तो फिर हम फिर भी माफी मांग के परमेश्वर खड़ा कर देता है और चलना शुरू करवा देता है हमें। वहां भी रुकना नहीं देता हमें, थकने नहीं देता, घबराने नहीं देता, और एक बाप के जैसे हमारे साथ आके खड़ा हो जाता है, एक भाई के जैसे हमारे साथ आके खड़ा हो जाता है। एक्सपीरियंस करके देख लो, अनुभव करके देख लो, ऐसा ही होता है। हालेलुया। कोई ये ना सोचे कि पुलपिट पे खड़ा होके बोल रहा है, अनुभव करके देख लो। परमेश्वर का वचन कहता है परख के देखो परमेश्वर कितना भला है। परख के देखिए उसे, उसके साथ कनेक्ट होके देखिए, जुड़ के देखिए। जैसे आप बिजली की तार को हाथ लगाते हैं, करंट को हाथ लगाते हैं, तो आपके शरीर के अंदर से करंट होके चलना शुरू कर देता है। वैसे जब आप परमेश्वर के पीछे चलते हैं, परमेश्वर की सामर्थ्य भी आपके अंदर से होके चलना शुरू कर देती है। बरकतें खुल जाती हैं, अनुग्रह खुल जाता है। स्पेशल प्रार्थना करवाने की जरूरत नहीं पड़ती आपको। आपको फिर ऐसा नहीं लगता कि मुझे स्पेशल आशीर्वाद चाहिए, बस पादरी साहब मेरे सिर पे हाथ रख दें, प्रार्थना कर दें और मुझे आशीर्वाद मिल जाएगा। नहीं, फिर आप यीशु के साथ कनेक्ट होते हैं। आप कहते हैं प्रभु और प्यार, और ताकत, और सामर्थ मुझे चाहिए। हालेलुया। और आप बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं प्रभु में। हालेलुया। इसलिए मेरे भाई बहन, पीछे मत मुड़ के देखिए, बहुत खतरनाक है जब आप दो स्वामियों की सेवा करने का काम सोचते हैं। बहुत खतरनाक है जब आप दो स्वामियों की सेवा करने लग जाता है, क्योंकि धीरे धीरे एक का महत्व बढ़ना शुरू हो जाता है, दूसरे का महत्व कम होना शुरू हो जाता है। यह नहीं है कि पैसा हमारी जरूरत नहीं है, यह नहीं है कि पैसे के बिना हमें सरेगा नहीं, यह नहीं है कि आप पैसे को बिल्कुल ही भूल जाओ, बल्कि उसके लिए आप परमेश्वर की तरफ देखना शुरू करो और अपना काम करते जाओ, लेकिन अपना मन प्रभु के साथ लगा के रखिए। हालेलुया। आप जो थोड़ा भी कमाएंगे उस थोड़े में भी परमेश्वर बरकत देगा। अगर परमेश्वर बरकत ना दे तो आप लाखों रुपए कमाएं, आएगा और साथ के साथ निकल जाएगा, आपको भी पता नहीं चलेगा वो कहां से आया और कहां गया। अगर बरकत आ गई तो आपके पचास रुपए भी पचास हजार का काम कर देंगे और फिर भी आपके पास पैसा बच जाएगा। Hallelujah, hallelujah. मैं जीवित गवाहियां यहां पे देखता हूं और ज्यादातर वही उन्हीं बातों का प्रचार करता हूं जो मेरे जीवन से संबंधित होते हैं या मैं कलीसिया में देखता हूं। ये बच्चा जो यहाँ ढोलक बजाता है, पिछले साल इनकी दो बहनों की शादी थी, एक साल हो गया, दो साल हो गए, एक साल हो गया।
इनके पापा बोले अगले साल कर देंगे, मैंने बोला नहीं कर दो। बहन सुखी अगर इधर होगी तो पूछ लेना, दस पंद्रह हजार रुपए ही होंगे। कितने पैसे थे तेरे पापा की जेब में उस दिन? दस एक हजार रुपए थे। दो बेटियों की शादी भी होगी, शादी होने के बाद पैसा भी बच गया उनके हाथ में, जबकि कहीं से उम्मीद भी नहीं थी। जब आप यीशु पे भरोसा रखते हैं तो आपके पैसे में बरकत आती है, आपके कामों में बरकत आती है, क्योंकि खुदावंद कहता है, प्रभु का वचन कहता है, तू मेरा नाम लेके अपने सारे काम करना, तब तेरे सारे काम सफल होंगे। हम परमेश्वर पे भरोसा रख के करना शुरू करते हैं और हमारे सारे के सारे कामों को परमेश्वर सफल करता जाता है। बहुत खतरनाक हो जाता है तब जब हम दो स्वामियों की सेवा करने की सोचते हैं। जब हम दो स्वामियों पे भरोसा रखते हैं, ना तो वो काम आएगा ना वो काम आएगा। हालेलुया। एक ही तरफ, एक ही तरफ विश्वास लगा के चलिए। चर्च में सिर्फ आशीर्वाद लेने के लिए नहीं, हा? किसी ने अपने दिल में पैसे को बसा के रखा है, उसकी सेवा करता है, साथ साथ में परमेश्वर की सेवा भी करता है, प्रॉपर्टी को बसा के रखा है, है ना, अपनी वेल्थ को, फैमिली को, हस्बैंड को, वाइफ को, चिल्ड्रंस को और बिजनेस को और बहुत सारी बातों को अपने मन में बसा के उनकी सेवा करते रहते हैं, उनके लिए कमाते रहते हैं, उनके लिए, उनकी बढ़ोतरी के लिए करते रहते हैं। अगर आप यीशु के साथ वफादारी से चलें तो उनमें भी अपने आप बढ़ोतरी आना शुरू हो जाएगी। परमेश्वर वो है जो आपके सोचने से ज़्यादा और आपके मांगने से पहले काम करता है। हालेलुया। फिर आपको मांगने की जरूरत नहीं पड़ती, आपकी सोच से ज़्यादा बढ़कर परमेश्वर आपके लिए करने की ताकत रखता है। हालेलुया। इसलिए प्रतिदिन दूसरी दुनिया की चीज़ों के पीछे मत दौड़ें, सबसे पहले यीशु के नाम को, परमेश्वर के नाम को ऊंचा करें, है ना। जर्मनी में बहुत सारे ऐसे लोग थे, एक समय था, बहुत सारे नौजवान, पढ़े, पढ़े लिखे नौजवान, काम नहीं है उनके पास, कोई लक्ष्य नहीं है, कोई उद्देश्य नहीं है, डबल माइंडेड होके घूम रहे हैं। उनमें से एक शातिर बंदा खड़ा हुआ, उसने उनको यूज करना शुरू किया, उनको इकट्ठा किया, संगठित किया और एक आर्मी बना ली और पूरे यूरोप पे और पूरी दुनिया पे राज करने की सोच ली उसने। और वो करता गया, एक के बाद एक देश को, दूसरे देश को, तीसरे देश को हराता गया। आखिर में वो खुद भी लक्ष्यविहीन हो गया और सुसाइड कर लिया उसने। मालूम है क्या नाम था उसका? हिटलर। टारगेट बना के रखिए अपने जीवन में कि मुझे यीशु के पीछे चलना है। एक दिन यीशु के पीछे चलना है, बाकी दिन संसार के पीछे चलना है। ऐसा मत बनिए। एक दिन यीशु के पीछे चलना, दूसरे दिन शैतान के पीछे चलना, एक दिन यीशु के पीछे फिर बिजनेस के पीछे, और अगले दिन यीशु के पीछे, उसे अगले दिन फैमिली के पीछे, उसे अगले दिन यीशु के पीछे, उसे अगले दिन अपने कारोबार के पीछे। ऐसा मत बनिए। मन में डिसीजन लीजिए, ले लीजिए कि मुझे यीशु के पीछे चलना है, तो आपके सारे कामों की सफलता की गारंटी परमेश्वर लेते हैं।
हालेलुया। दुख भी आएँगे, संकट भी आएँगे, परेशानियाँ भी आएँगी, लेकिन जीत आखिर आपकी होगी, जीतेंगे आप ही। हालेलुया। पौलुस के साथ एक, एक और भाई चलने लगा। दूसरा तीमुथियुस की पत्री पढ़िए, चार अध्याय। ये बंदे को पार्टियाँ बनानी बहुत अच्छी लगती थी, खाना पीना, हाँ, ऐसा आराम करना, लोग इनके पैर दबाएँ, लोग इनकी सेवा करें, ये बहुत अच्छा लगता था इस आदमी को। इसका नाम था देमास। प्रभु की सेवा के लिए चुना गया ये बंदा, लेकिन मन में संसार की सेवा करने का सोच रखा था। मन में पार्टी, मन में खाना पीना, मन में ऐशो आराम सोच रखा था और लक्ष्य विहीन हो गया, लक्ष्य को छोड़ दिया, उद्देश्य को छोड़ दिया। दूसरा तीमुथियुस की किताब चार अध्याय और दस वचन में फिर इस प्रकार से लिखा है। फिर पौलुस लिखता है उसके विषय में, क्योंकि देमास ने इस संसार को प्रिय जानकर मुझे छोड़ दिया है। जब आप संसार को प्रिय जान लेते हैं, जब आप प्रॉपर्टी को प्रिय जान लेते हैं, जब आप बिजनेस को यीशु से ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, जब आप फैमिली को, ऐशो आराम को यीशु से ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, तो आप संसार के पीछे चलने लग जाते हैं, आप उनकी सेवा में लग जाते हैं और जीवते परमेश्वर से दूर चले जाते हैं आप। और यहाँ देमास भी ऐसा ही था, इसको पार्टियाँ मनाना बहुत अच्छा लगता था, खाना पीना, ऐशो आराम करना, टाइम पे सो जाना बहुत अच्छा लगता था इसको। और देमास ने संसार को प्रिय जानकर पौलुस का साथ छोड़ दिया, जीवते परमेश्वर की सेवा को छोड़ दिया और थिस्सलुनीके को चला गया और क्रेस्केंस गलातिया को और तीतुस दलमतिया को चला गया। केवल लूका ही मेरे साथ है, केवल एक ही आदमी साथ है। आपने भी देखा होगा यहाँ सेवा करने के लिए बहुत सारे लोग आ जाते हैं, जहाँ उनका स्टेशन आता है उतर के चले जाते हैं, उनके ऐशो आराम का समय आ जाता है, चार लोग मिल जाते हैं, सब कुछ उनको यूज करना शुरू कर देते हैं और कठिन सेवा को छोड़ के, यीशु की सेवा को छोड़ के संसार की सेवा के पीछे लग जाते हैं, संसार को प्रिय जानकर उसके पीछे दौड़े चले जाते हैं। लक्ष्य विहीन मत होइए। अगर आप संसार के पीछे चलेंगे तो ये संसार आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा। आप यीशु के पीछे चलोगे तो यीशु आपको नायाब बना देगा दुनिया में। यीशु आपको ऊंचाइयों पर ले जाएगा, यीशु आपको बुलंदियों पर ले जाएगा। दूसरा कुरिन्थियों की पत्री तेरह अध्याय पांच वचन में लिखा कि हे भाइयों, अपने आप को जांचो परखो कि तुम मसीह में हो भी हो या नहीं हो। पढ़िएगा, जल्दी से पढ़िएगा। दूसरा कुरिन्थियों की पत्री तेरह अध्याय पांच वचन, अपने आप को परखो कि विश्वास में हो कि नहीं, अपने आप को जांचो, क्या तुम अपने विषय में नहीं जानते कि यीशु मसीह तुम में है? नहीं तो तुम जांच में निकम्मे निकले हो। हालेलुया। जांचना अपने आप को।
अगर आप सोचते हैं मैं सिर्फ आशीर्वाद लेने के लिए परमेश्वर के चरणों में आता हूँ, बाकी दिन मैं दुनिया की सेवा करता हूँ, घर में जाके कोई प्रार्थना नहीं है, घर में जाके कोई वचन को पढ़ना नहीं है, घर में जाके कोई दुआ करना नहीं है, घर में जाके किसी प्रकार की संगति नहीं करना है, घर में जाके पाँच मिनट की प्रार्थना है, चर्च में सबसे आगे आएँगे आप प्रार्थना करवाने के लिए, बस जल्दी से मेरे सिर पे हाथ रख दो, मुझे बड़ी दूर जाना है, जल्दी से मेरे सिर पे हाथ रख दो, मेरे लिए दुआ कर दो। याद रखिए, एक व्यक्ति दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता। ऐसे मत बनिए। यीशु की आराधना करने के लिए आइए। जब आप उसकी आराधना करेंगे तब आपके जीवन में परिवर्तन आएगा, तब दुष्ट आत्मा आपको छोड़ के वैसे ही भाग जाएगी, तब अंधकार आपके जीवन से वैसे निकल जाएगा। आपको मांगने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, बिना मांगे परमेश्वर आपकी जरूरतों को पूरा करने की ताकत रखता है। Hallelujah, hallelujah. इसलिए मेरे भाई बहन, अपने आप को जांचिए, अपने आप को परखिए, अपने आप को देखिए कि आप कहाँ जा रहे हो। अपने लक्ष्य को मत छोड़िए, अपने लक्ष्य को थाम के रखिए। अगर आप संसार की सेवा करेंगे तो संसार आपको कुछ नहीं देगा। अगर यीशु के पीछे चलोगे तो यीशु आपको नायाब बना देगा, दुनिया में ऊँचा उठा देगा। हालेलुया। आइए हम अपनी आँखों को बंद करें, अपनी आँखों को बंद करके हम लोग दुआ करें, प्रार्थना करें, प्रभु से कहें, प्रभु मैं तेरे पीछे चलूंगा, मैं सिर्फ आशीर्वाद लेने के लिए नहीं, क्योंकि जब मैं तेरे पीछे चलूंगा आशीर्वाद अपने आप मेरी।